आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन है, जब प्रकाश का एक वर्णी बिंदु स्रोत प्रकाश वैद्युत सेल से 0.2 मीटर की दूरी पर हो तो अंतक वोल्टता और संतृप्त धारा जो है क्रमशः 0.6 वोल्ट और 18 मिली एम्पियर है। यदि वही स्रोत प्रकाश वैद्युत सेल से जो है 0.6 मीटर दूरी दूर कर दिया जाए तो चार ऑप्शन गिवन है। पहला हमारा निरोधी विभव 0.2 वोल्ट होगा, सेकंड हमारा निरोधी विभव विभव 0.6 वोल्ट होगा, थर्ड हमारा संतृप्त धारा 6 मिली एम्पियर हो, होगा, फोर्थ हमारा संतृप्त धारा जो है 2 मिली एम्पियर होगी। ओके, तो अब इसके बाद हम क्वेश्चन को यहाँ पे समझते हैं, हमें क्या बोला जा रहा है। यहाँ पे हमारा कोई एक वर्णी प्रकाश स्रोत है जो किसी प्रकाश विद्युत सेल से 0.2 मीटर की दूरी पर है। तो मीन्स हमारा जो है कोई हमारा यहाँ पे जो है ये प्रकाश कोई प्रकाश वैद्युत सेल है और यहाँ से हमारा जो है 0.2 मीटर की दूरी पे हमारा क्या है, कोई हमारा एक वर्णी जो है प्रकाश बिंदु स्रोत है। ओके, तो क्या किया जाता है यहाँ से जो है इस आ, हमारे इस पे जो है प्रकाश इस तरीके से आपतित किया जाता है। तो हमारा क्या होता है कि यहाँ पे हमारा क्या होता है कि यहाँ से हमारे जो है मुक्त इलेक्ट्रॉन निकलते हैं, फिर उससे हमारी धारा प्रवाहित होती है। तब इसके बाद क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है, यहाँ से जो हमारी डिस्टेंस पहले आर कितनी थी, ये कितनी थी 0.2 मीटर, अब इसको कितना कर दिया जा रहा है, ये आर वन कर था, तो अब इसको हम बढ़ा के ये बिंदु स्रोत को इस प्रकाश विद्युत सेल से बढ़ा के कितनी दूर कर देते हैं, आर टू इक्वल टू हम जो है 0.6 मीटर कर देते हैं। तो उस कंडीशन में इसके जो है संतृप्त धारा और निरोधी विभव में क्या प्रभाव पड़ेगा, यहाँ पे आर वन कंडीशन में हमारा जो निरोधी विभव, यहाँ पे अंतक वोल्टता का यही मतलब हमारा निरोधी विभव था, हमारा वी नॉट कितना था पहले, कितना था ये 0.6 वोल्ट, और हमारा पहले संतृप्त धारा हमारी आई एस कितनी थी, हमारी 18 मिली मिली एम्पियर थी। तो जब हम यहाँ पे स्रोत को जो हम डिस्टेंस को 0.6 मीटर पे कर देते हैं ये प्रकाश बिंदु स्रोत को, तो हमारा जो है तो हमारा जो है इन निरोधी विभव और संतृप्त धारा पे क्या प्रभाव पड़ेगा, ये हमारा कितना हो जाएगा, ये हमें बताना है। एक्चुअली जो हमारा निरोधी विभव होता है या प्रकाश स्रोत से प्रकाश विद्युत सेल की दूरी पर हमारा निर्भर नहीं करता है, इसलिए हमारा निरोधी विभव यहाँ पे ये वी जीरो वन मान ले, इसलिए हमारा निरोधी विभव क्या होता है, हमारा ये निरोधी विभव जो है ये हमारा जो है दूरी पे निर्भर नहीं करता। अगर ये दूरी पे निर्भर नहीं करता तो अगर हम दूरी को बढ़ा भी देंगे तो निरोधी विभव हमारा कितना रहेगा, 0.6 वोल्ट के बराबर ही रहेगा। एक तो हमारा निरोधी विभव कितना रहेगा, 0.6 वोल्ट के बराबर ही रहेगा। तो हमारे यहाँ पे जो है एक तो सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा और फर्स्ट ऑप्शन हमारा रॉन्ग हो जाएगा। अब इसके बाद हम संतृप्त धारा के बारे में बात करते हैं। हमारी एक्चुअली क्या होती है, जो हमारी संतृप्त धारा होती है, हमारी जो संतृप्त धारा होती है आई एस, हमारी ये क्या किस पे निर्भर करती है, हमारी ये जो प्रकाश विद्युत जो हमारा यहाँ पे प्रकाश आपतित होता है सेल पे, उसकी तीव्रता पर निर्भर करता है। यहाँ पे हमारी जो है क्या होती है, हमारी जो प्रकाश की तीव्रता पर निर्भर करती है, और प्रकाश की तीव्रता हमारी किस पे निर्भर करती है, यहाँ पे ये दूरी के जो है वर्ग के होती है। हमारी प्रकाश की तीव्रता वन बाई आर स्क्वायर के अनुक्रमानुपाती होती है। मीन्स हमारा जहाँ, यहाँ पे संतृप्त धारा किस पे निर्भर कर रही है? वन बाई आर स्क्वायर पे निर्भर कर रही है। अब अगर यहाँ पे अगर हम देखें तो R2 हमारा क्या हो जा रहा है? 0.6 मीटर R1 हमारा 0.2 मीटर है। तो मीन्स हम क्या कर रहे हैं? दूरी को तीन गुना कर दे रहे हैं। हम यहाँ पे दूरी को R को जो है तीन गुना बढ़ा दे रहे हैं। अगर दूरी को तीन गुना बढ़ा देंगे, अगर यहाँ पे व्युत्क्रमानुपाती का संबंध है तो हमारा IS कितना हो जाएगा? हमारा IS जो है, ये अगर हम तीन गुना इसको बढ़ा रहे हैं तो हमारा IS जो है नाइन गुना कम हो जाएगा। मीन्स हमारा कितना हो जाएगा? I S divided by nine हो जाएगा। तो अब हमारी सेकंड कंडीशन जो हमारी संतृप्त धारा हो जाएगी, कितनी हो जाएगी? I S to हमारा जो है पहले कितना था? एटीन मिली एम्पियर था। तो हमारा दूरी को तीन गुना कर रहे हैं तो हमारी संतृप्त धारा इस संबंध से वन बाई नाइन गुना हो जाएगी। तो I S milli eighteen milli ampere divided by कितना हो जाएगा? नाइन के बराबर हो जाएगा। तो दूसरे कंडीशन जब हम दूरी को बढ़ा दे रहे हैं सिक्स ज़ीरो पॉइंट सिक्स मीटर कर दे रहे हैं तो अब धा, संतृप्त धारा हमारी कितनी हो जाएगी? टू मिली एम्पियर के बराबर हो जाएगी। तो अब हमारी संतृप्त धारा कितनी हो जा रही है? टू मिली एम्पियर के बराबर हो जा रही है। तो अब देखते हैं हमारा जो है अब संतृप्त धारा के संबंध में कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। जो हमारे यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन है, ये ऑप्शन हमारा संतृप्त धारा के लिए करेक्ट होगा, टू मिली एम्पियर हो जाएगी। थर्ड ऑप्शन हमारा इनकरेक्ट होगा। तो इस क्वेश्चन में हमारा सेकंड और फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है। यहाँ से हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। Okay, thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।